परिचय सभी द्रव्वे आधार भू तत्वों से बनते हैं, जिनको रासाइनिक एवं भातिक गुणों के हिसाब से अलग नहीं किया जा सकता। तत्व में एक तरह का पर्माणू नहीं थोता है। उधारन के लिए कारबन पर्माणूं के साथ मिलकर हीरा और ग्रेफाइड भी बनाता है। विशुद्ध 24 कैरट सोना सिर्फ एक तरह का पर्माणू होता है, स्वन पर्माणूं यानि गोल्ड एटम्स। अनू योगिक होते हैं, जिसमें तत्व एक निश्चित तय अनुपात में होते हैं। उधारनार्थ, पानी, गुलुकोज, एटीपी। उद्देश्शे। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। रासाइनिक संयोजन के नियम जैसे द्रवेमान, संदक्षन का नियम और स्थिर अनुपात का नियम जानना। डालटन के पर्माणूं सिध्धान्त की चर्जा करना। पर्माणूं, अडूं और मोल के बारे में जानना। रासाइनिक संयोजन का नियम रसाइन विज्ञान पदार्थ और उसमें होने वाले बदलावों पर आधारित है। इनको ही रसाइनिक संयोजन के नियम से जानते हैं। ये नियम हैं द्रव्यमान संदक्षण का नियम और थिर अनुपात का नियम अथवा निश्चित अनुपात का नियम। द्रव्यमान संदक्षण का नियम इस नियम के अनुसार पदार्थ का रसाइनिक और सामाने भातिक बदलावों से ना तो निर्मान किया जा सकता है ना ही उसे नश्ट किया जा सकता है। उधारन के लिए जिंक सल्फर अनुओं से प्रतिक्रिया करके ZNS यानी Zinc Sulfide बनाता है। स्थिर अनुपात का नियम स्थिर अनुपात के नियम को निश्चित अनुपात के नियम के नाम से भी जानते हैं। इस नियम को प्राउस्ट ने इस तरह पेश किया। रासाइनिक योगिकों में तत्वों का अनुपात द्रवेमान के द्वारा सदैव स्थिर होता है। योगिक जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रवेमानों का अनुपात सदैव एक आठ अनुपात है। चाहे जल का सुरोत कोई भी हो। इसी प्रकार यदि 9 ग्राम जल का अब घटन करें तो सदैव 1 ग्राम हाइडोजन और 8 ग्राम आक्सीजन प्राप्थ होगी। डाल्टन का परमाणू सिध्धांत डाल्टन के परमाणू सिध्धांत ने द्रवेमान के संरक्षन के नियम और निश्चित अनुपात के नियम की व्याख्या की। इस सिध्धांत की विवेचना इस प्रकार कर सकते हैं। सभी द्रव्य पर्माड़ों से निर्मित होते हैं। पर्माड़ों अविभाज्य, सुक्ष्मतम कण होते हैं जो रासाइनिक अभिक्रिया में तुस्रिजित होते हैं और ना ही उनका विनाश होता है। दिये गए तत्व के सभी पर्माड़ों का द्रवेमान एवं रासाइनिक गुण धर्म समान होता है। भिन्न भिन्न तत्वों के पर्माड़ों के द्रवेमान एवं रासाइनिक गुण धर्म भिन्न होते हैं। भिन्न भिन्न तत्वों के पर्माडूं परस पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग कर योगिक निर्मित करते हैं। किसी भी योगिक में पर्माडूं की सापेक्ष संख्या और प्रकार निश्चित होते हैं। पर्माडूं पूरी दुनिया पर्माडूं से बनी है। हम उन्हें देख नहीं सकते हैं। लेकिन वे होते हैं और स्थाई रूप से हम जो करते हैं उसे प्रभावित करते हैं। परमाणू बहुत छोटे होते हैं, वे किसी भी वस्तू जिसकी हम कलपना या तुलना कर सकते हैं, उससे भी छोटे होते हैं। लाखो परमाणूं को जब एक के उपर एक चट्टे के रूप में रखें, तो बड़ी कठनाई से काघस की एकशीट जितनी मोटी परद बन पाएगी। आधोनिक तकनीकों की सहयता से हम तत्वों की सतहों के आवर्धित प्रतिविंबों को दिखा सकते हैं, जिन में उपस्थित परमाणूं स्पश्टे दिखाई देते हैं। विभिन तत्वों के परमाणूं के चिन्ह तसिद वैग्यानिक डाल्टन ने सर्वप्रत्थम तत्वों के लिए विशिष्ट अर्थ में प्रतीक का उप्योग किया था। किसी तत्व का प्रतीक उस तत्व की निश्चित मात्रा का प्रतिनिधित्व करता है अर्थात तत्व का एक परमाणूं। तत्व के नाम से एक दो अक्षरों को लेकर प्रतीक बनाने का सुझाव बहर जिलियस ने दिया था। इभिन तत्वों के परमाणों के चिन प्रतीक तत्व का एक भिन नाम होता है और उनके रासाइनिक प्रतीक अदुतिये होते हैं। कुछ तत्वों के प्रतीक उनके नामों के पहले या पहले और दूसरे अक्षर को जोड़ कर बनाए गए हैं। उधारण, आरगन यानि A-R, प्लोरिन यानि C-L, जिंक या जस्ता यानि Z-N इत्यादी, कुछ तत्वों के प्रतीक नीजे तालिका में दिये गए हैं। अणू किसी भी तत्व या योगिक का सुक्ष्मतम कण होता है। यह सोतंत्र अस्तित्व रखता है। अणू किसी तत्व या योगिक के सभी गणों को प्रदशित करते हैं। बहुत से तत्वों जैसे की आरगन, AR, हिलियम, HE आदी के अणूं इन तत्वों के एक मात्र परमाणूं से निर्मित होते हैं। ऑक्सीजन के अणूं की चड़चा करें तो इसके अणूं में दो परमाणूं होते हैं। इसलिए इन्हें दोई परमाणूं यानी O2 कहते हैं। अगर समाने रूप से दो के स्थान पर आक्सीजन के तीन परमाणूं एक अणूं में चुड़ते हैं, तो हमें ओजोन ट्राप्ट होता है। तत्वों की परमाणूं की संख्या को अणूं की परमाणूं की परमाणूं की संख्या को अणूं की परमाणूं की परमाणूं की संख्या को अणूं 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 की परमाण के मेल से होता है। विभिन तत्वों के परमाणूं निश्चित अनुपात में मिलकर योगिकों के अणूं का निर्मान करते हैं। उधारण, पानी, अमोनिया, कार्बन डायोकसाइड, हाइडोजन पैरोकसाइड इत्यादी। मेकनिक्स और फ्लिूड डायनमिक्स में होता है। इतिहास में देखें तो अठारवी शताबदी के आखिर में एंटाइन लवुजियर ने दरविमान सनक्षन के सिध्धान्त की खोच की। इसमें रसाइन विद्या में विशेश महतपून बदलावों को आधोनिक प्राकृति रसाइन विज्ञान में स्थापिक किया। स्टील लोहे से भी अधिक कठोर होता है क्योंकि इसके परमाणूं कहीं ज्यादा सخت रविदार जाली के रूप में एक दूसरे से जकड़े होते हैं। लकडी के जलने या अचानक उपचयन से समस्या हो सकती है क्योंकि यह आक्सी पानी में घुल जाता है क्योंकि उनके अणूं यानि आयन ऐसी परस्थिती में खुद का विक्टन कर देते हैं। साराश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। रासाइनिक अभिक्रिया के दोरान अभिकारकों और उत्पादों के द्रवेमानों का योग आपरिवर्दनिय होता है। यह द्रवेमान के संदक्षन का नियम कहलाता है। एक शुद्ध रासाइनिक योगिक में तत्व हमेशा द्रवेमान के निश्चित अनुपात में विद्दिमान होते हैं। यह निश्चित अनुपात का नियम कहलाता है। एक अनुप किसी तत्व का वो सुक्षमतं कण होता है जो सौतंत्र रह सकता है और अपने सभी रासाइनिक गुणों को बनाए रखता है। अनुप किसी तत्व अत्वा योगिक का वो सौक्षमतं कण होता है जो समाने दशाओं में सौतंत्र रह सकता है। झाल झाल